जब ढैया शुरू हुए तकरीबन छः से सात महीने बीत चुके हों, शनिदेव वक्री चलायमान हो, गुरु राहु का चांडाल दोष बना हुआ हो तथा कुछ ही समय बाद जब राहु अपनी स्थितियों को परिवर्तित करने वाले हों, तो ऐसे स्तर पर ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं के साथ हो रहे परिवर्तन क्या संकेत कर्म के सिरों के साथ सामने रखते हैं तथा कर्क राशि के महानुभावों के लिए, या यूं कहें कि चंद्रमा प्रधान राशि के महानुभावों के लिए अगस्त 2023 का मासिक राशिफल किस तरह की फल सूचनाओं को समक्ष रख रहा है, इसका समग्र चर्चा वृतांत लेकर हम यहाँ आप सभी के समक्ष उपस्थित हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन, क्या परिवर्तन है और उसके बाद में प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। अब देखिएगा कि चंद्रमा का प्रभाव कर्क राशि स्थान में 14, 15 एवं 16 अगस्त 2023 के साथ में रहने वाला होगा। शुक्र कर्क राशि स्थान में ही 7 अगस्त 2023 के बाद से प्रवेश कर जाएंगे। मंगल की स्थितियां 18 अगस्त तक, जहां इनके परिणाम इतने बेहतर नहीं माने जाते, सिंह राशि स्थान में रहेंगे, परंतु राजा के राशि स्थान में। इसके बाद मंगल यहाँ कन्या राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। पूरे ही महीने बुध यहाँ सिंह राशि स्थान में यानी मित्र राशि स्थान में। सूर्यदेव की स्थितियां शुरुआती तौर पर यानी 17 अगस्त 2023 तक कर्क राशि स्थान, उसके बाद स्वराशि स्थान सूर्यदेव प्रवेश कर जाएंगे। तो वहीं पर केतु चतुर्थ, राहु दशम स्थितियां समसप्तक रहते हैं दोनों ही ग्रह। शनिदेव अष्टमेश होकर अष्टम भाव के साथ में ही निरंतर तौर पर गतिमान है। इनकी स्थितियां वक्रगत चलायमान, तो वहीं गुरु और राहु का जो चांडाल दोष है वो दशम भावस्थ स्थितियों के साथ में बना हुआ। विशेष बात आप ये देखिएगा कि 30 अक्टूबर 2023 को ही राहु अपनी स्थितियों को परिवर्तित कर जाएंगे। अंशगत व्यवस्थाओं में अब राहु ढलान की ओर अग्रसर हैं। इसी वजह से जो यहाँ कर्म के साथ में भ्रम निकल कर आ रहे थे, अब धीरे धीरे वहाँ से एक दूरी बनती चली जा रही है। हम शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में। व्यक्तित्व क्या कह रहा है, आत्मविश्वास की स्थितियां क्या है, ये देखिएगा कि 17 अगस्त 2023 तक जो द्वितीय भाव के अधिपति हैं वो प्रथम भाव में रहेंगे। 10 दिनों तक सूर्य और शुक्र की युति भी साथ में बनने वाली होगी। जो यहाँ आप प्रेजेंटेशन के अप्रोच की ओर जाते हैं, देखिए दोनों ही ग्रह एक तरह से शत्रुवत स्थितियों को निर्मित करते हैं, सूर्य शुक्र, परंतु जहाँ प्रेजेंटेशन की बात आती है शुक्र नैसर्गिक तौर पर व्यक्ति को ताकत देते हैं, सूर्यदेव आत्मविश्वास में वृद्धि करने वाले होते हैं। भले ही अलग अलग पोजीशंस के साथ में एक ही भाव में हो, परंतु रिजल्ट्स बहुत पॉजिटिव है। लंबे समय बाद आप किसी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं, अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स खुद के लिए आप एस्टेब्लिश करने वाले होंगे। इसी समय के क्रम में ये बात स्मृतियों में रखें कि आप यहाँ एग्जिस्टिंग जॉब के साथ में ही किसी नई प्रोफाइल की तरफ जा रहे हैं, आपके लिए प्लेस चेंज का ऑफर सामने आया है, आप हासिल करें तब भी ठीक है और आप ना दे दें तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है।
ऐसी स्थितियों में आगे बढ़ना यानी ऐसे अवसर को हासिल करना आपके लिए ज़्यादा अच्छा कहा जाएगा। शुक्र व्यक्ति विशेष को एक तरह से इंट्यूशन का बेस भी देते हैं। जहाँ कहीं आप इंटरव्यू देने गए, एक से दो ऑप्शन सामने हैं, अब जो इंट्यूशन कह रहा है कि भले यहाँ पैकेज थोड़ा सा कम है परंतु कंफर्ट रहेंगे, कुछ नया सोच पाएंगे, घर परिवार पर ध्यान दे पाएंगे, ऐसी अवस्थाओं के साथ में निर्णय लिए जा सकते हैं। परंतु ये ज़रूर है कि ढैया का अंतराल है, परिवर्तन संघर्षों की मान्यता के साथ में चल रहा है। और वहीं पर जो प्रथम भावस्थ क्रम के साथ में सूर्यदेव 17 अगस्त तक रहने वाले होंगे, कई बार व्यक्ति आकस्मिक क्रोध का शिकार भी हो जाता है, रिएक्टिव प्रोसेस में जल्दी आ जाता है, वहाँ से खुद को शांत चित्त रखने का प्रयत्न आप ज़रूर कीजिएगा। द्वितीय भाव की चर्चा करते हैं। करबद्ध निवेदन है कि वाणी पर 18 अगस्त 2023 तक बहुत अधिक नियंत्रण रखें। कम्युनिकेशन में रिएक्टिव प्रोसेस कई बार हायर अथॉरिटीज़ के साथ में व्यक्ति के संबंध को बिगाड़ देती है और वहीं से व्यक्ति दुविधाओं में आने लगता है। ऐसी अवस्थाओं में संभलें। दूसरे स्तर पर आप ये भी देखें कि कुछ दिनों के लिए सही, परंतु सूर्य मंगल की युति बनेगी। वो जो दिवस विशेष 17-18 अगस्त के आसपास की प्रवृत्तियों के साथ में रहेंगे, अटमोस्ट कॉन्फिडेंस मेजर आपके भीतर यहाँ एस्टेब्लिश करने वाले होते हैं और वहीं से आप अपने लिए नौकरी से व्यापार संबंधी निर्णय लेना चाहते हैं, जिन हितैषी लोगों से भी सलाह लेना चाहते हैं, ये दो दिवस अत्यधिक महत्वपूर्ण है। दूसरी अवस्थाओं के साथ में यहाँ जो भी महानुभाव मार्केटिंग संबंधी पोजीशंस के साथ में है, पब्लिक रिलेशन के साथ में आपको लगातार डील आउट करना होता है, वहाँ आप अपनी जो डिप्लोमेटिक अप्रोच होती है, फैक्ट्स के साथ में चलते हुए भी हम मृदुभाषिता को रखने वाले होंगे। ये बात स्मृतियों में रखिएगा। धनागमन के लिहाजा जो अटका हुआ रुपया पैसा है, मान लीजिए बिजनेस में किसी व्यक्ति विशेष के साथ में वर्षों से डील करते आए हैं, किसी कारण विशेष की वजह से वो रुपया पैसा नहीं दे पाया और हम संबंधों को बिगाड़ बैठे, ऐसी स्थितियों के साथ में ख़ुद को जितना आप सावधान रखकर चलेंगे, पास्ट एक्सपीरियंस को स्मृतियों में रखें, याद रखें, उसको हाल ही के सिरों के साथ में भी जोड़ने की ज़रूरत रहेगी। अन्यथा रुपए पैसे तो प्राप्त कर लिए परंतु संबंध बहुत दूर हट गए और आगे की डील की कोई गुंजाइश ही नहीं बची है। ऐसी अवस्थाओं से सावधानी बरत कर चलिएगा। वहीं पर जो आप यहाँ पर बिजनेस की पोजीशंस की बात करते हैं तो सेकंड हाउस में बुध का होना, सूर्य राशि स्थान में होना और एक समय के बाद में बुधादित्य बना देना, जो रोटेशन बिजनेस का है वो ठीक ठाक स्थितियों के साथ में चलायमान नजर आता है। जो कार्य हाल ही के सिरों में आपने किए थे वहाँ से भी पॉजिटिव इंडिकेशंस एस्टेब्लिश हैं। हालांकि यहाँ पर पारिवारिक स्थितियों के साथ में समय इतना बेहतर नहीं है।
विवाद का शिकार होने से बचें। कई बार ऐसे विवाद व्यक्ति को पूरे तरीके से नेगेटिव पोजीशंस में ऑक्यूपाई कर जाते हैं, जहां से वो परेशान होने के सिवा कुछ और हासिल करने वाला नहीं होता। वहां से संभलें। हम यात्रा तय करते हैं तृतीय भाव की। आप ये देखिए कि मंगल की स्थितियां कन्या राशि स्थान में 18 अगस्त के बाद में आने वाली होंगी और जो स्वयं पराक्रमेश बुध हैं, स्वयं से द्वादश हैं, इसी वजह से जो यहाँ पर नौकरी पेशा जीवन में प्रोफाइल चेंज, जैसा आपने प्रथम भाव की चर्चा में बताया था, कोई भी ऐसी पोजीशन मिल रही है, बिजनेस के प्रोस्पेक्ट में भी यहाँ किसी व्यक्ति विशेष के साथ में डील की अप्रोच मिल रही है। हम 18 अगस्त 2023 तक बहुत धीरे चलने वाले होंगे। मंगल जब 18 अगस्त के बाद में यहाँ पराक्रम प्रवेश कर जाएंगे, भले ही शत्रु राशि स्थान में हो, परंतु मंगल यहाँ कारक भाव को हानि नहीं पहुँचाते। जिस तरह से पंचम में बृहस्पति कारक भाव को हानि नहीं पहुँचाते, वैसे ही मंगल पराक्रम को हानि नहीं पहुँचाते। व्यक्तिगत पुरुषार्थ में वहाँ से ओझ रहने वाला होगा। हालांकि आप शुरुआती 17 से 18 दिनों में डिसाइसिव मोमेंट्स पर, जहाँ आपके पास एक्सपीरियंस भी है, वहाँ स्केप्टिकल हो सकते हैं। स्वयं को वहीं संभालने की ज़रूरत आपके लिए रहेगी। तो वहीं पर ल्यूक्रेटिव ऑफर्स नामक स्थितियों से पूर्णतया सावधान रहें, क्योंकि पराक्रम भाव के अधिपति को शनिदेव देख रहे हैं, कर्म फल प्रदाता ग्रह देख रहे हैं। उस धुंधलके से हटिएगा जो कई बार व्यक्ति को ल्यूक्रेटिव पोजीशंस के साथ में जोड़ता है। भाइयों तथा मित्रों के साथ में यहाँ जो संबंधों की स्थितियाँ हैं वो इतनी बेहतर नहीं कही जा सकती। द्वितीय और तृतीय भाव, जहाँ पारिवारिक जनों की बात करें, जहाँ भाइयों तथा मित्रों की एक्सटेंडेड फैमिली की बात करें, रिलेशंस के साथ में वो पॉजिटिविटी इस महीने नहीं है। यात्राओं से संबंधित कामकाज में 18 से 31 अगस्त का समय आपके लिए महत्वपूर्ण सफलताएं एक तरह से इस तरह आधार पर देने वाला हो सकता है। हम बढ़ते हैं चतुर्थ भाव की ओर। अब विशेष बात यह है कि चतुर्थ के अधिपति प्रथम भावस्थ क्रम के साथ 7 अगस्त के बाद रहने वाले होंगे। शुक्र की स्थितियां यहाँ पर आपके लिए जो इंटीरियर संबंधी कामकाज है, फैशन टेक्नोलॉजी डिजाइनिंग संबंधी कामकाज है, टेक्सटाइल संबंधी गतिविधियों के साथ में आप अपने जीविकोपार्जन को देख रहे हैं, वहाँ बेहतरी है। माता के स्वास्थ्य को लेकर भी स्थितियाँ ठीक बनी हुई है। वहीं रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में नम्र निवेदन करना चाहेंगे कि बहुत अधिक संभल कर चलिएगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भले ही यहाँ पर एक तरह से चतुर्थ भाव पर हो, भूमि भाव पर हो, परंतु शुक्र की स्थितियाँ शुरुआती तौर पर इतनी महत्वपूर्ण और इतनी पॉजिटिव नहीं कही जा सकती रियल एस्टेट के लिहाजा। उस एक क्षेत्र विशेष में संभलें। एजेंसी लाइन संबंधी कामकाज के साथ पॉजिटिविटी को यहाँ इवॉल्व करके आप लगातार बढ़ने वाले रहेंगे, उसमें कोई भी दिक्कत और दुविधा मौजूद नहीं। घर परिवार के साथ बारंबार जो एक तरह से अटैचमेंट की अप्रोच आपको कामकाज से डिस्टर्ब कर रही थी, अब धीरे धीरे आप प्रैग्मेटिक होते चले जा रहे हैं। परिवार के लिए ही घर से दूर हैं, और ऐसी स्थितियां जब समझ में आती है तो व्यक्ति खुद को काफ़ी हद तक स्थिर करता चला जाता है। ये एक इंडिकेशन आपके लिए बेहतर। वाहन संबंधी कामकाज में स्थितियां ठीक ठाक बनी हुई। पंचम की चर्चा करते हैं तो पंचम के अधिपति शुरुआती 18 दिनों के लिए यहाँ द्वितीय भावस्थ क्रम के साथ में रहने वाले होंगे। ऐसे में स्टॉक मार्केट संबंधी पोजीशंस में बहुत जल्दी डिसीजन अपने साथ इवॉल्व करने से बचिएगा। ये भी याद रखें कि जो महानुभाव मेडिकल संबंधी फील्ड स्पेसिफिक के साथ में तथा टेक्निकल फील्ड स्पेसिफिक में जुड़े हुए हैं, उनके लिए फाइनेंशियल गेन की जो अप्रोच है वो अच्छे से नज़र आती है। यहाँ आप ऐसे फील्ड स्पेसिफिक के साथ में जो किसी इंस्टीट्यूट का प्रोस्पेक्ट देख रहे हैं या फिर एजुकेशन का भी प्रोस्पेक्ट देख रहे हैं, घर परिवार से जो आर्थिक मदद मिलनी चाहिए जिसमें दिक्कत हो रही थी, वहाँ से भी अब आप काफ़ी हद तक सकारात्मक रहेंगे। तो वहीं पर जो भी महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं उन्हें अपने स्वास्थ्य पर काफ़ी ख्याल रखने की ज़रूरत रहने वाली होगी। दूसरे स्तर पर आप ये भी पाएंगे कि जो स्टॉक मार्केट में आप जल्दबाजी नहीं करते हैं, आराम से चलते हैं, पॉजिटिविटी आपके साथ में इवॉल्व है। जो भी महानुभाव वक्ता संबंधी स्थितियों के साथ में आते हैं उनकी ऊर्जा यहाँ पर देखते ही बनती है। वहीं हम बढ़ते हैं सिक्स्थ हाउस की ओर। आप ये देखिएगा कि जो यहाँ पर षष्ठेश होकर देवगुरु बृहस्पति दशम भाव में है, गुरु राहु दोनों की दृष्टि जो एक तरह से षष्ठ भावस्थ क्रम के साथ में है, ये स्पेसिफिक क्लैरिटी आपके सामने आती चली जाती है कि यहाँ कहीं ना कहीं डाइजेस्टिव और नर्व्स को रिलेट करते हुए इश्यूज डिस्टर्ब कर सकते हैं। हालांकि इसी समय विशेष के साथ में चलते हुए आप यहाँ फाइनेंशियल बर्डन से काफ़ी हद तक खुद को दूर रखने वाले होंगे। ये एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है। हालांकि मंगल तीव्रता देते हैं, परंतु मंगल की स्थितियां यहाँ नियंत्रित आधार के साथ में एक समय के बाद में मंगल की दृष्टि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि रोग भाव पर रहेगी, परंतु फाइनेंशियल अप्रोच के साथ में आप कंट्रोल रखने वाले होंगे, कोई भी बर्डन बढ़ाने वाले अप्रोच में नहीं। शत्रु जहां व्यवहारिक स्तर पर समझ जाए तथा शत्रु जहां पर स्पष्टवादिता से समझे, वो दोनों ही ताकत आपके भीतर यहाँ बहुत अच्छे से इस महीने मौजूद है, क्योंकि 18 अगस्त के बाद मंगल की चौथी दृष्टि यहाँ प्रथम त्रिक पर रहने वाली होगी। सप्तम भाव की चर्चा करें तो आप ये देखिएगा कि सूर्य की और शुक्र की दृष्टि एक अंतराल तक यहाँ सप्तम भाव पर रहेगी। गृहस्थ पक्ष के साथ में बनावटीपन नहीं आए, उनको ऐसा नहीं लगे कि हमको कोई जानकारी साझा नहीं की जा रही है, हम उनको निर्णय इस महीने सुनाने से बचें। बिजनेस में उनके इन्वॉल्वमेंट को बढ़ाना चाहते हैं तो उस लिहाजा 17 से 31 अगस्त 2023 का समय अत्यधिक महत्वपूर्ण है। वहीं पर जो आप गृहस्थ सुख की ओर अब बढ़ने के प्रयासरत थे, किसी संबंध की चर्चा चल रही थी, भले ही चतुर्थ मास की स्थितियां हो, परंतु जो चर्चाएं हैं उसके साथ में कुछ सकारात्मक संकेत आपको मिल सकते हैं। भले चतुर्मास के बाद में वो संबंध सकारात्मक स्तर पर जाए, परंतु यहाँ जो कई बार व्यक्ति एक तरह से विचारों का आदान प्रदान करता है और गृहस्थ के साथ में अपनी पोजीशंस को एस्टेब्लिश करने वाली जो अप्रोच में होता है, वहाँ इंडिकेशंस अच्छे हैं।
आप यहाँ रेस्टोरेंट संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, हॉस्पिटलिटी संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में आपकी जीविकोपार्जन की स्थितियां हैं। अत्यंत महत्वपूर्ण समय, जो बिजनेस पार्टनरशिप में लंबे समय से नेगेटिविटी बनी हुई थी, वहाँ से भी आप सॉल्यूशंस के मेजर को अपने साथ में देखने वाले रहेंगे। ये स्पष्ट वादिता यहाँ मौजूद। गृहस्थ पक्ष की ओर से 18 से 31 अगस्त के मध्य कुछ सुखद खबरें आपको मिल सकती है, उनकी जॉब को लेकर, उनके वर्किंग पोजीशंस को लेकर, परंतु पुनः निवेदन, संबंधों को संभाल कर जरूर चलें। वहीं जो शनिदेव की स्थितियां, अब अष्टम भाव की चर्चा करते हैं, अष्टमेश होकर अष्टम भाव में है, एक तरह से सप्तम के अधिपति भी अष्टम में है, इसी वजह से जो यहाँ पर रिसर्च संबंधी कामकाज होते हैं वहाँ पॉजिटिविटी भी है। हालांकि दो आदर्श शत्रुओं का यहाँ पर दृष्टि निक्षेपण बना रहने वाला होगा, यानी सूर्य एवं शनिदेव का दृष्टि निक्षेपण रहेगा एक अवस्था के बाद, यानी सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 23 के बाद, तो वहाँ पर आप हिडन प्रॉब्लम्स को अपने जीवन में कई बार आता हुआ देखते हैं। ऐसी परेशानियाँ जो बहुत दूर थी या इग्नोर की जा रही थी, परंतु अब वो सॉल्यूशन के लिए आई है। सबकॉन्शियस फियर जो उनके साथ बने हुए थे, अब वो धीरे धीरे आपके लिए हटते चले जा रहे हैं। ये भी स्पष्टता आप अपने भीतर तक समाहित करके आगे बढ़ने वाले रहेंगे, इसमें कोई भी चिंता नहीं। ये भी आप देखिएगा कि यहाँ जो डेटा साइंसेस के साथ में, एनालिटिक्स के साथ में, आउटसोर्सिंग के साथ में जो भी महानुभाव विदेश संबंधी स्थितियों को देखना चाहते हैं, उनके हिसाब से भी यह समय समग्र तौर पर बेहतर कहा जाएगा। उस ताकत के साथ में अपने जीवन को आप देखते चले जाइएगा। वहीं नवम की चर्चा करते हैं तो ये एक योगकारक स्थिति है। नवमेश देवगुरु बृहस्पति दशम भाव में है, परंतु जो गुरु राहु की स्थितियां बनी हुई थी अभी तक आपको स्केप्टिकल कर रही थी, भाग्य का जहां सहयोग था वहां पर भी लग रहा था कि नहीं शायद गफलत है, धोखा है। अब ऐसी स्थितियों में आप एक स्पष्टता स्वयं के लिए देख पाएंगे। यहाँ शासन प्रशासन संबंधी सेवाओं की आप तैयारी कर रहे हैं तो उच्च शिक्षा भाव के अधिपति का यहाँ दशमस्थ होना आपके कर्म की उज्जवल धारा को रखता है। उस ताकत के साथ में आप होंगे तो वहीं पर लंबे समय से नौकरी पेशा जीवन में आप सक्रियता का रुख अख्तियार करना चाह रहे थे, वहाँ पर भी अब समय आपके लिए विशेष तौर पर सहयोग के प्रतिमान गढ़ता चला जा रहा है। दिक्कत दुविधा नहीं है। आध्यात्मिक स्तर पर धीमी परंतु निष्ठावान प्रगति मौजूद है। जो धार्मिक कार्यों के साथ में आप जुड़ते हैं, मन के भीतर की संतुष्टि तथा नाम का जो वाहक आधार होता है वो भी आपके साथ में यहाँ बना हुआ है। दशम भाव की चर्चा करें, ये एक विशेष स्थिति है कि कर्मेश मंगल यहाँ नवम पंचम बनाते हुए लंबे समय तक एक तरह से द्वितीय भावस्थ क्रम में रहेंगे। शनिदेव की दृष्टि भी यहाँ दशम भावस्थ स्तर पर है, भले ही अपने नीचस्थ राशि स्थान पर हो, परंतु एक क्लैरिटी है कि आपकी कर्मशीलता बनी हुई है। कई बार व्यक्ति भय के मारे कामकाज में भागता है और कई बार उत्साह के साथ भागता है, परंतु यहाँ थोड़ा सा भय वाला स्तर हावी है। ले ऑफ तो नहीं हो जाएगा, कुछ और पोजीशंस तो नहीं आ जाएगी, जो काम दिया हुआ है वो करते रहो, ऑफिस पॉलिटिक्स से दूर रहो। ये जो मूल मंत्र है आप अपनाकर चल रहे हैं, ताकत है, परंतु पिता के साथ संबंधों में कहीं ना कहीं गफलतें निकल कर आ सकती है। आप प्रिसाइजली खुद को मैनेज करके चल रहे हैं। डिसिप्लिन की इस पूरे ही महीने अप्रोच आपके लिए बेहतर है। स्वास्थ्य में हल्की फुल्की दुविधाएं अलग बात है, परंतु अटमोस्ट पॉजिटिव लेवल आप अपने लिए एस्टेब्लिश करके चलने वाले होंगे, उसमें दिक्कत और दुविधा दूर दूर तक भी यहाँ आत्मसात होने वाली नहीं है। इच्छा शक्ति का भाव किसी भी स्तर पर बना हुआ नहीं। लाभ भाव की चर्चा करते हैं तो लाभेश होकर शुक्र प्रथम भावस्थ क्रम के साथ में मौजूद है। इसी वजह से आपके आत्मविश्वास में प्रखर ओज की स्थितियां बनी हुई है। यहाँ इंट्यूशन की, जैसा हमने शुरुआत में भी कहा था, पॉजिटिविटी मौजूद है। जो अटके हुए रुपए पैसे थे या फिर आकस्मिक लाभ की स्थितियां होती है, ढैया के सिरों में भी वो मौजूद है, परंतु लगातार वहां पर जुटे रहने की जरूरत आपको रहेगी। वहीं चर्चा करें द्वादश भाव की, विदेश संबंधी स्थितियों में ठीक ठाक आधार है, जैसा हमने शुरुआत में भी आपको कहा था और अष्टम भाव की चर्चा के समय भी कहा था। जो भी कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात हैं, चंद्रमा प्रधान राशि के जातक यहाँ बहुत अधिक धीमेपन के साथ में चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा, ये भी एक निवेदन। और दूसरे स्तर आधार पर आप ये भी देखिएगा कि जो भी जातक यहाँ पर विदेश संबंधी स्थितियों में एक्सपोर्ट के साथ में जुड़ चुके हैं, किसी अनजान व्यक्ति के साथ निर्णय आगे बढ़ाने से बचना चाहिए। तो ये था कर्क राशि के जातकों के लिए अगस्त 2023 का मासिक राशिफल। हम इसी तरह की चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।